तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, ये एक फिल्म का डायलॉग जो अब तक आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह की स्थिति पर सटीक बैठता नजर आ रहा था, अब ये डायलॉग लगता है कि अरविंद केजरीवाल की मौजूदा स्थिति पर बैठता नजर आ रहा है। वजह क्या है? वजह यह है कि अरविंद केजरीवाल को बीती 22 दिसंबर को ईडी ने पूछताछ के लिए आखिरकार तीसरा समन जारी कर दिया है। वो तीसरा समन जिसको लेकर के लगातार सवाल उठ रहे थे, जिसको लेकर के लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि क्या तीसरे समन तक की नौबत आएगी, और अगर तीसरे समन की नौबत आती है, ईडी तीसरा समन अरविंद केजरीवाल के नाम का जारी करती है, तो फिर अरविंद केजरीवाल का क्या रुख रहेगा। कहानी शुरू होती है यहां पर 30 अक्टूबर से। इसी साल के 30 अक्टूबर को अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुलाने के लिए ईडी समन जारी करती है और समन में उन्हें 2 नवंबर को पूछताछ के लिए बुलाया जाता है, लेकिन अरविंद केजरीवाल पूछताछ के लिए पेश नहीं होते और अपने पहले से तय राजनीतिक कार्यक्रमों का हवाला देते हुए कहते हैं कि मेरे कुछ पहले से तय राजनीतिक कार्यक्रम थे जिन्हें मैं छोड़ नहीं सकता था और ईडी ने मुझे जो समन भेजा है वो राजनीति से प्रेरित है, वो केंद्र सरकार के दबाव में भेजा गया है, इसीलिए मैं समन का जवाब देना, मैं पूछताछ के लिए पेश होना जरूरी नहीं समझता। इसके बाद अरविंद केजरीवाल पेश नहीं होते और फिर वक्त बीतता चला जाता है। इसके बाद तारीख आती है 18 दिसंबर की, जब अरविंद केजरीवाल के नाम का उन्हें पूछताछ के लिए बुलाने के लिए यहां प्रवर्तन निदेशालय दूसरा समन जारी कर उन्हें 21 दिसंबर को पूछताछ के लिए बुलाता है। लेकिन उससे पहले ही यह साफ हो जाता है कि अरविंद केजरीवाल दूसरे समन पर भी पेश नहीं होंगे और उस दौरान अरविंद केजरीवाल अपने पहले से तय विपश्यना के कार्यक्रम का हवाला देते हुए कहते हैं कि मेरा पहले से तय कार्यक्रम था और मैं पेश नहीं हो सकता था, और फिर अरविंद केजरीवाल केंद्र के दबाव में समन को बताते हैं। लेकिन जिस तरह से यहां ईडी ने दूसरा समन अरविंद केजरीवाल के नाम का जारी किया और पहला समन जो जारी किया था, तो इस दौरान जो बीच का वक्त था वो काफी वक्त था, यानी करीबन डेढ़ महीने से भी ऊपर का वक्त ईडी ने पहले और दूसरे समन के बीच लिया। और जब दूसरे समन पर केजरीवाल पेश नहीं हुए तो सवाल रहता है कि तीसरा समन ईडी कब पेश करेगी। लेकिन जैसे ही यह सवाल उठता है और जवाब इससे पहले आता है तो वो हर किसी को हैरान कर देता है, क्योंकि ईडी अरविंद केजरीवाल के नाम का तीसरा समन 4 दिन बाद ही, यानी जिस तरह से 18 दिसंबर को दूसरा समन पेश हुआ, तो ईडी तीसरा समन 22 दिसंबर को पेश कर देती है और अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुला देती है। ये सारी बात आज इसीलिए हो रही है क्योंकि बात जरूरी है। नमस्कार, मैं हूं अक्षय अग्रवाल और स्वागत है आप सभी का हमारी इस खास पेशकश में बात जरूरी है। बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी आज दौलत है। दौलत से बात करेंगे इस पूरे मुद्दे को लेकर के। दौलत, लगातार सवाल उठ रहे हैं, जो पूरी यहाँ स्थिति चल रही है दिल्ली की आबकारी नीति में घोटाले के मामले को लेकर के, जो पूरी कार्रवाई यहाँ प्रवर्तन निदेशालय और सीबीआई की चल रही है, इस बीच जिस तरह से अरविंद केजरीवाल को हाल ही में यहाँ तीसरा समन जारी हुआ है, तो सवाल कहीं है और पहला सवाल मेरा यही रहेगा कि जिस तरह से ईडी ने पहले और दूसरे समन में वक्त लिया, लेकिन तीसरा समन ईडी ने एक हफ्ते के भीतर दे दिया, तो क्या इसका मतलब ये समझ लिया जाए कि ईडी अब अरविंद केजरीवाल को लेकर सख्त कदम उठाने वाली है और अरविंद केजरीवाल पेश नहीं होते हैं तो क्या सीधा उन्हें गिरफ्तारी की ओर बढ़ जाएगी?
देखिए, देखा जाए ईडी अरविंद केजरीवाल क्या उनके हर एक एक नेता और पूरी पार्टी के खिलाफ ही अभी सख्त मिजाज में नजर आ रही है। ये आबकारी नीति कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के पतन का कारण साबित हो सकती है, क्योंकि जब से आबकारी नीति शुरू हुई है तब से बीजेपी लगातार उनके ऊपर अटैक कर रही है। यहाँ पर जहाँ जहाँ ठेके खुलते थे, यह पूरी आबकारी नीति इसी से जुड़ी हुई है कि यहाँ पर ठेके खोलना या फिर किस तरीके से पैसों का यहाँ पर जो है इस समय ही जो है मनी लॉन्ड्रिंग की बात सामने आती है कि जो है पैसा यहाँ पर अपने फायदे के लिए लिया गया है, यानी चंदे के नाम पर एक भ्रष्टाचार यहाँ पर आम आदमी पार्टी ने किया। और यहाँ पर कहा गया है कि पूरी की पूरी पार्टी इसमें मिली हुई है, तो पूरी पार्टी को यहाँ पर जो है घेरा जाए, जिसमें अरविंद केजरीवाल को समन जाना कहीं ना कहीं जरूरी हो जाता है, वो पार्टी के मुखिया हैं। और हम देखा तभी से जहाँ भी ऐसी कोई एक्टिविटी हुई तुरंत बीजेपी वहाँ प्रदर्शन करती है, वहाँ बीजेपी के नेता बड़े बड़े पहुँच जाते हैं, वहाँ मीडिया पहुँच जाती है, लगातार इंटरव्यू होते हैं। और उसके बाद हम देखते हैं कि इसकी पूरी शिकायत एलजी और सीबीआई को दे दी जाती है और सीबीआई ईडी ईडी के पास जाती है और दोनों मिलकर यहाँ पर कार्रवाई करते हैं। यहाँ तो हालत देखें मनीष सिसोदिया की तो उनकी ज़्यादा दूबर नजर आती है कि यहाँ पर सीबीआई का भी केस है और ईडी का भी केस है। और अब वही आफत संजय सिंह पर आई और अब यही आफत अरविंद केजरीवाल पे आने वाली है। और अगर अरविंद केजरीवाल ही गिरफ्तार हो जाते हैं तो आप समझिए कि पार्टी का यहाँ पर पतन ही हो गया, यानी ये आबकारी नीति की जो शुरुआत थी वो आम आदमी पार्टी का अंत कहीं ना कहीं रचती हुई नजर आ रही है। 2023 के चुनाव पे ध्यान देना था तो पहला समन उन्होंने नहीं अच्छे से उसको रिसीव किया, पत्र में जवाब देकर वो चुनावी रैली में चले गए, जमानत जब्त हो गई, एक भी सीट यहाँ पर किसी भी आ, हम देखें तो राज्य में शायद ही यहाँ पर अरविंद केजरीवाल की नहीं आई। आम आदमी पार्टी मिजोरम में यहाँ पर चुनाव का ऐलान करती है, वहाँ पर भी बड़ी खस्ता हालत उनकी यहाँ पर होती है। और अब लगातार दो समन आ जाना कहीं ना कहीं बताता है कि अब ईडी चाहती है कि अरविंद केजरीवाल आप भी आइए और सवालों का जवाब दीजिए कि आखिर इतना पैसा आपकी पार्टी के पास आया कैसे, क्योंकि आप तो यहाँ राजनीति बदलने आए थे। आप कहते हैं कि हमारे नेता ईमानदार, नहीं नहीं, बल्कि वो कहते हैं कि हमारे नेता यहाँ पर कट्टर ईमानदार हैं। आखिर इस कट्टर ईमानदार नेताओं पर ही इतने केस क्यों हैं? इन कट्टर ईमानदार नेताओं की बार बार ईडी सीबीआई उठा क्यों ले जाती है? क्यों उनके ऊपर लगातार चार्जशीट दायर होती है? ये बड़ा सवाल शायद अरविंद केजरीवाल से ईडी पूछना चाहती होगी। लेकिन एक डर यहां पर बन गया है कि अगर वो ईडी कार्यालय में कदम रखेंगे तो समझ लीजिए उनकी गिरफ्तारी तय है। यही बाकी नेताओं के साथ हुआ और इसी का हल्ला 2 नवंबर की रात को यहाँ पर आम आदमी पार्टी के नेताओं ने लगातार काटा। मीडिया के साथ उन्होंने कई सारी बातचीत करी, खुद अपने ऑफिस में कई सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी, लगातार कहे कि 2 नवंबर को अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हो जाएगी, हो जाएगी, लगातार ये राग अलापते रहे। और यही डर था कि वो अपना समन का जवाब पत्र से देते हैं और ईडी की तरफ, ईडी ऑफिस की तरफ नहीं जाते। और यही तीन जनवरी को देखा जाएगा कि वो ईडी ऑफिस नहीं जाएंगे और अगर ईडी ऑफिस नहीं गए तो कहीं ना कहीं ये अंतिम चेतावनी होगी। इसके बाद जो है उनके घर पर जाकर भी पूछताछ हो सकती है और अगर वो घर पर जाएंगे तो आखिर तब कैसे यहाँ पर ईडी के सवालों से बच पाएंगे, ये बड़ी बात यहाँ पर सामने आती है।
बिल्कुल, यहाँ पर वही बात निकल कर के सामने आती है कि याचना नहीं अब रण होगा, यानी कि अब कोई पूछताछ के लिए यहाँ समन नहीं भेजा जाएगा, सीधे तौर पर ईडी गिरफ्तार कर सकती है। लेकिन जिस तरह से यहाँ जवाब का जिक्र हो रहा है कि अरविंद केजरीवाल ने ईडी के समन का जो जवाब दिया है, दौलत जो हाल ही में जो यानी तीसरा समन ईडी का जारी हुआ है उस पर जवाब अरविंद केजरीवाल का ये हमें जानने को मिला है कि अरविंद केजरीवाल ने समन पर सवाल उठाते हुए कहा है कि ईडी ने यह साफ नहीं किया कि वे मुझे किस तरह से पूछताछ के लिए बुलाना चाहती है, वे मुझे गवाह के तौर पर देख रही हैं कि मुझे पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है, या वे ये मान रही है कि मैं आबकारी नीति में शामिल रहा हूं, घोटाले में मैं शामिल रहा हूं, क्या मुझे शक के आधार पर पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है या मुझे मुख्य आरोपी के तौर पर पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है। तो जो यहाँ पर ये एक दलील अरविंद केजरीवाल के द्वारा दी जा रही है कि मैं यहाँ गवाह के तौर पर बुलाया गया हूँ, मुख्य आरोपी के तौर पर बुलाया गया हूँ, तो क्या वाकई में अरविंद केजरीवाल की इस दलील में दम लगता है या केवल एक बहाना नजर आ रहा है ये?
आ, देखा जाए तो जब भी केजरीवाल या फिर उनकी सरकार या उनकी पार्टी से सवाल पूछा जाता है तो उनका एक ही जवाब होता है कि बीजेपी की साजिश है, बीजेपी हमें रोकना चाहती है। यानी आप सवाल कुछ भी कर लीजिए उनसे तो वो बीजेपी के ऊपर वार यहाँ पर करते हुए नजर आते हैं। कहते हैं कि बीजेपी की साजिश है, हमको वो फंसा रही है, हमारी राजनीति से बीजेपी परेशान है। लेकिन परेशान तो मेरे को यहाँ पर आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल नजर आते हैं, क्योंकि कुछ भी कहो तो सबसे पहला जवाब बीजेपी का आता है। यानी इतने त्रास यहाँ पर वो बीजेपी से हो गए हैं कि हर जगह बस बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनको दिखाई देते हैं। और यही जवाब वो देते हैं कि राजनीति से प्रेरित ईडी का यहाँ पर समन है, ईडी उनको क्लियर नहीं कर रही कि आखिर ईडी उनको क्यों बुलाना चाहती है। देखिए, देखा जाए तो पूरी पार्टी का ही नाम चार्जशीट में डालने की बात की जा रही है। ये बात पिछले हफ्ते तक हो रही थी कि इस हफ्ते तक हो जाएगा, और लेकिन कहा जा रहा है कि इस हफ्ते यहाँ पर जब अगले दो नेताओं की यहाँ पर गवाही ली जाएगी या फिर उनको अब दोबारा कोर्ट में पेश किया जाएगा तो तब तक पूरी पार्टी का नाम दे दिया जाएगा। और पूरी पार्टी का जिम्मा यहाँ किसके हाथों में है? अरविंद केजरीवाल के हाथों में है। तो उनसे पूछताछ होगी, उनसे तो यहाँ पर पूछताछ होना लाजमी है कि अगर करोड़ों रुपए पार्टी फंड में गए हैं तो मुखिया को यहाँ जवाब देना होगा। लेकिन मुखिया कहीं ना कहीं अपने इन जवाबों से बचते नजर आ रहे हैं जो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के लिए ठीक नहीं होंगे। आम आदमी पार्टी को वो जवाब ना देना ही कहीं ना कहीं फंसा सकता है।
बिल्कुल, यहाँ पर आम आदमी पार्टी के लिए जवाब ना देना ही यहाँ पर फंसा सकता है और देखना यहाँ पर बेहद ही अब दिलचस्प भी होने वाला है कि अरविंद केजरीवाल क्या कुछ रुख अख्तियार करते हैं, क्या वे तीन जनवरी को पेश होते हैं या नहीं। दौलत, मेरा आखिरी सवाल, छोटा सा सवाल आपसे इसी पर रहेगा कि अरविंद केजरीवाल अगर तीन जनवरी को तीसरे समन के बाद भी पेश नहीं होते हैं तो क्या गिरफ्तारी होगी?
देखिए, जो रूल हैं यहाँ पर ईडी के, उसके हिसाब से तो उनके घर जाके यहाँ पे पूछताछ की जा सकती है, उनके कार्यालय पर यहाँ पर जाके पूछताछ की जा सकती है, क्योंकि समन का जवाब ना देना या फिर किसी के द्वारा समन का जवाब देना ये ईडी शायद एक्सेप्ट नहीं करेगी। अब अरविंद केजरीवाल को खुद ईडी का अब सामना करना होगा। देखिए, गिरफ्तारी का डर तो है यहाँ पर, यहाँ पर माफ कीजिएगा आम आदमी पार्टी को, क्योंकि पहले यही सिलसिला चला है कि जो पूछताछ के लिए आया वो तुरंत गिरफ्तार हो गया और हिरासत में चला गया, और इसी डर से यहाँ पर वो नहीं जा रहे। और अगर वो चले जाते हैं, गिरफ्तारी हो जाती है, तो आप देखेंगे आम आदमी पार्टी पूरी तरीके से ठप यहाँ पर हो जाएगी, क्योंकि संजय सिंह नहीं, मनीष सिसोदिया नहीं, सत्येंद्र जैन एक्टिव नहीं, तो बचा कौन यहाँ पर? अरविंद केजरीवाल। अगर उनके यहाँ जेल जाने से कहीं ना कहीं पूरी पार्टी पर ताला लगने की संभावना आ सकती है, तो अरविंद केजरीवाल फिर चाहेंगे कि ईडी के जवाब तो वो दें, लेकिन ऐसे जवाब ना दें कि उनको यहाँ पर जेल हो जाए या फिर उनको यहाँ पर हिरासत में ले जाए। लेकिन कुछ सीएम यहाँ पर प्रोटोकॉल होते हैं, उनको देखते हुए कहीं ना कहीं उनके घर पर जाके उनसे पूछताछ हो सकती है, या फिर उनसे ईडी कह सकती है कि आप अपना जवाब दीजिए, या फिर आप हमें कुछ ऐसा समय या फिर ऐसी जगह बताइए जहाँ पर आपसे पूछताछ हो सके, क्योंकि वो सीएम है और इस तरीके से तुरंत उनकी गिरफ्तारी होना लगभग मुश्किल है।
लगभग मुश्किल है अरविंद केजरीवाल की सीधे तौर पर गिरफ्तारी होना, क्योंकि वे देश की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर इस समय जिम्मेदारी निभा रहे हैं। ऐसे में अरविंद केजरीवाल की कुछ हद तक सहूलियतों का ध्यान ईडी रख सकती है और उनसे समय लिया जा सकता है कि आप किस वक्त किस जगह पर अपना असहज नहीं ना महसूस करें, वो जगह, वो स्थान, वो समय हमें बताएं जहां पर हम कुछ सवालों के जवाब आपसे ले सके। बहरहाल अब देखना है कि तीन जनवरी को लेकर के अरविंद केजरीवाल का क्या कुछ रुख रहता है। अगर वे पेश नहीं होते हैं तो उसके बाद ईडी का उनको लेकर के क्या कुछ रुख रहता है, ये देखना अब बेहद ही जरूरी होने वाला है। आपका क्या कुछ मानना है अरविंद केजरीवाल के अगले कदम पर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।